हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत, भारत की परातन गाथाएं और महान संतों की वाणी, सब्स्क्राइब करें, तिलक गथाएं मैं उन्हें यहाँ छोड़कर, जाने के लिए तयार नहीं हुई, तो वो खुदे, मज़े छोड़कर चले गए लेकिन मैं, मैं उन्हें धुड निकालूंगी, मैंने सुक्दुक में उनका साथ निभाने का वादा किया है, मैं अपना वादा जरूर पूरा करूंगी, जरूर आप ने अब तक मेरा बहुत सहयोग दिया है, सिस्टर, इसके लिए मैं आपके आभारी हूँ तुम जिन्दगी को मजाग समझती हो जाएं बुचकर मना चाहती हो, जाओ, चली जाओ याँ से, जाओ अब जीएंगे, तो साथ साथ और मरेंगे भी, तो साथ साथ, ये, मैंने प्रण लिया है और साइं बाबा से भी, ये ही वादा कर लिया है मुझे शक्ति दे, ताकि मैं अपने भक्तों की लाज रख सकूँ उनके वचन पूरे कर सकूँ मेरे भक्तों के प्रण, उनके वादे न पूरे हुए मालेक तुम मुझे पर कोई विश्वास नहीं करेगा और मुझे पर विश्वास न करने का मतलब तुम पर अविश्वास आज जो लोग मुझे पर शद्धा रखते हैं वो शद्धा नहीं रहेगी शद्धा जाएगी तो आस्था भी साथ जाएगी फिर भक्ति कहां से आएगी ये मालेक तुमने मुझे सब को करना देने के लिए भेजा है मैं तुमसे करना मांग रहा हूँ एक करुना कर, करुना करो तयार करो सबका मालिक एक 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 अब तक सो रहे हो तुम कितने स्वार्थी हो तुम गण यह Johnny लेकिन प्यार स्वार्थी नहीं होता है दिनानाथ मंजुला इसकी मिसाल है तुम्हे जान लिवा बीमारी है और इस बीमारी से तुम्हें बचाने के लिए इसने अपनी जान खत्रे में डाल दिया और तुम प्यार करते हो ना ? इससे अपनी पत्नी मानते हो ना इसे तो क्यों इसकी जान के दुश्मन बने हो तुम्हारी बीमारी मंजुला को लग गई तो तो क्या तुम इसे मरने दोगे ये तुम्हें छोड़ कर नहीं जाती है तो तुम इसे छोड़ कर चले जाओ मंजुला को बचाना चाहते हो तो यही एक रास्ता है ठीक कह रहे हो तुम मंजुला एक दिन रोएगी दो दिन रोएगी फिर आहिस्ता आहिस्ता वो तुम्हें भूल जाएगी और नई जिन्दगी की शुरुआत करेगी तुम भी तो यही चाहते हो ना हाँ यही चाहता हूं मैं मंजुला सदा सुखी रहे यही इच्छा है मेरी मैं इसी वक्त मैं इसी वक्त चला जाता हूं झाल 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 जाता हूं दॉक्टर। दिनानाजी अंदर भी नहीं है और बाहर भी कहीं दिखाए नहीं दे रहे हैं। कहार चले गाए। सिस्टर लगता है दिनानाजी यहां से कहीं भाग गए है। मंजी मंजी क्या हुआ। मंजी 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 क्या हुआ। लगता है बेहुश हो गई। मेरे दोस्त का क्या हुआ। जानती हो ना तुम मेरा भी वही होने वाला है। लगता हैं। क्या हुआ। लगता हैं। लगता हैं। कहीं ये खत तुम ही ने तो नहीं लिखा सच बताओ कौन हो तुम कि अपना गुंगा डडाओ मुझे तुम्हारा चेहरा देखना है मैंने प्रण करका है मैं आपको अपना चेहरा नहीं दिखा सकती तो फिर जाओ यहां से मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है मैं यहां चोड़कर जाने के लिए तैयार नहीं हुई तो वो खुदे मुझे चोड़कर चले गए लेकिन मैं मैं उन्हें धुड निकालूंगी मैंने सुक्दुक में उनका साथ निभाने का वादा किया है मैं अपना वादा जरूर पूरा करूंगी जरूर आपने अब तक मेरा बहुत सहयोग दिया है सिस्टर इसके लिए मैं आपके आभारी हूँ साही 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 बाबा मैंने आपको कभी देखा नहीं लेकिन मंजुला आपको भगवान मानती है अपने भग और उसकी भगती की लाज रखना साही बाबा साही साही तांगे वाले तांगा रोको अपको कर दो तांगे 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 अपको साही जी अपनानाम नाम बताया था उसने क्या उसने पने गौण का नाम बताया नहीं बताया वो बिमार था और बार-बार खास रहा था मैं तो खून की उल्टी देखकर रही समझ गई थी कि वह बचने वाला नहीं है चलो चलो चल कर देखें आप कैसा ये झाल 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 मेरे पती की रक्षा कीजिए साइं बाबा मेरे पती की रक्षा कीजिए मालिक पर जिसकी शद्धा है विश्वास है भरोसा है मालिक की दुआ हमेशा उसके साथ में रहती है जो तन, मन, धन से मालिक के हो जाते हैं मालिक सदा उनके साथ रहता है जो लोग मालिक को पाने के लिए अपना सब कुछ दाओं पर लगा देते हैं मालिक उनके लिए सब कुछ करता है वो कभी अपने भक्तों को मजधार में नहीं छोड़ता ये सच है कि मालिक को पाना इतना आसान नहीं है उसे पाने के लिए बहुत सी कठनाईयों का सामना करना पड़ता है बहुत सी कसोटियों पर घरा उतरना पड़ता है कड़ी तपस्या करनी पड़ती है उसके बाद जैसे सूरुदै होता है वैसे ही मालिक की क्रपा होती है और वो ही क्रपा भक्त की जिन्दगी को रोशन कर देती है सबका मालिक एक साहीं बाबा मुझ पर क्रिपा कीचिये बहुत दोर आ गई हूं उन्हें धुनते धुनते अब तो उन्हें मिला दो झाल झाल क्यों रो रही हो बेटी अकेली हो जिसका कोई नहीं होता है उसका भगवान होता है तुम उनकी शरण में चली जाओ वहीं तुम्हें कुछ रास्ता दिखाएंगे रास्ता तो दिखा दिया आपने का कि मैं तो भूल ही गई थी कि मेरे साही बाबा मुझे मेरे पती से मिलवा सकते हैं साही बाबा आपकी बेटी आपकी शरण में आई है पती के बिना पत्नी का जीवन व्यार्थ है अगर मेरे भाग्य में पती सुख नहीं है तो मेरा जीवन समात्त कर दीजिए और यदि मेरे भाग्य में पती सुख है तो उन्हें ढूनने का रास्ता दिखाये बाबा मुझे निराश मत कीजिए साही बाबा मुझे निराश मत कीजिए अगर मुझे निराश मत कीजिए कि निराश मत कीजिए कि यह कैसा सपना था कि मैं तो किसी को पहचानती ही नहीं कि एक लड़की की शादी हो रही थी कि सुभे की आरती की तैयारियां हो रही है मैंने साही बाबा से रास्ता दिखाने को कहा था और सपने में गाउं दिखता है कहीं दिनानाज जी उसे गाउं में तो नहीं होंगे हां हां ऐसा ही होगा साही बाबा ने मुझे रास्ता दिखा दिया जो मुझे याद करता है उसे मैं कभी नहीं बोलता हमेशा उसकी सहायता करता हूं चाहे वो मुझे से कोसों दूर ही क्यों ना हो मैं किसी भी रूप में अपने भक्तों के पास पहुच जाता हूं सद्गुरू के बिना कोई अपनी मन्जिल हासल नहीं कर सकता क्योंकि सद्गुरू मार्ग दर्शक है ऐसा मार्ग दर्शक जो अपने शिश्यों को मुक्ती का मार्ग दिखाता है मेरे भक्त जब मुझसे मार्ग दर्शन की उम्मीद करते हैं तो मैं उनका मार्ग दर्शक बन जाता हूं सबका मालेक एक सबस्ट कर दो वाई सब शीव जी का मंदिर कहा है बस कुछी कदमों पे आगे है जीननाग्जी जीननाग्जी किस दीननाग्जी किस दीननाग्जी को पुकार रही हो तुम अपने पती को वो तपैदी के मरीज है वो तुम्हें छोड़कर भागा है हात आई तुम्हारा नाम मंजुला है मेरे नाम मंजुला है कहा है मेरे पती कैसी पत्नी हो तुम्हारा पती तो इस गाउं से कपका चला गया है कुछी दिन तो बचे है उसकी जिंदगी के ताई मेरे पती कहां है तुम्हारा पती तो इस गाउं से कपका चला गया है है कि कुकुकुकु कि कि झाल पुआ कि दिनानाट जी धारम शाला में रुखने की यही तो खराबी यह कोई किसी को कुछ बोल भी नहीं सकता लोग रात को भी नहीं सोनी दिते इस लड़की ने तो हदी कर दी सोते जाकते जब देखो तब दिनानाट जी दिनानाट जी ही पुकारती रहती है साइं बाबा आपने मुझे उनसे मिलवाने का रास्ता तो दिखा दिया परन्तु उनकी हालत के बारे में सोचकर ही मन बेचैन हो जाता है उनकी रक्षा कीजिए साहीं बाबा मेरे पते की रक्षा कीजिए सूर्यस्त्वं जागजीवनम् प्रभपति मिता प्रतिवंदनम् दिन करहे दिन मनी नमा वी करो तुम मतर पणं कि बाय बाबा मेरे मिन प्रतिवंदनम् झाल झाल कर वह दिननाद कीं अपने पती को काका जी मेरे पती कि इस नदी में गिर गे थे उन्हें किसीना किसीने तो बचाया होगा विए इसलिए पुच रही हूं वे चैन्हें अबी यहотуरी नदी है इसका प्रवादेखा कितना यह टेज है वो तो प्रवाग के साथ कितनी दूर निकल गया होगा काका जी अगर मैं इस नदी में कुछ जाओं तो मैं अपने पती के पास पहुंच जाओंगी ना जैसाई बाबा क्या देख रहे हैं बाबा क्या हुआ साइनाथ अब बोलते बोलते अचानक चुप क्यों हो गए मैंने सत्वान और सावित्री का पुनर्जन देखा मालसा पती मैंने पतिविर्दा नारी का समरपन और त्याग देखा जब मन में विश्वास और मालिक पर अठूट शद्धा होती है तो इंसान में भी मृत्व को रोकने की शक्ती आ जाती है पती निष्ठा और पती प्रेम दर को भी डराकर भगा देता है मालसा पती एसी नारी तब जगदंबा बन जाती है और मालिक के बनाए हुए नियमों को चुनोती देती है अब संघर्ष अटल है कैसा संघर्ष बाबा? भक्ती और शक्ती में जीवन और मृत्यु में पती निष्ठा और इश्वरी निष्ठा में मालसा पती शामा नाना वली तुमने कभी सूरज को उगने से रुकते हुए देखा है नहीं न अब देखोगे समुन्दर को खुश्खोते कभी देखा है हाग को पानी की तरह पीते कभी किसी को देखा है यह आप क्या कहरें साइनाथ? मैं अनहोनी के बात कर रहा हूँ अब अनहोनी होनी में बदल जाएगी मालसा पती और इसका साक्षात कार तुम सबको भी होगा अब समय को रुकना होगा सबका सबका मालेक एक एक जिसे जीना ही अच्छा ना लग रहा हो उसे जिन्दगी कैसी लगेगी इतरे तंग आ चुके हो जिन्दगी से इस तपेदी की बिमारी से तंग आ चुका हूँ लो ये पिलो ये आपने मुझे क्या पिलाया है जहर जहर जीना नहीं चाहते फिर भी मौत से डरते हो इसका क्या मतलब हुआ मौत तो एक नाइट दिन सबको आनी है कोई नहीं बचेगा उससे मैं भी नहीं लेकिन मैं जिन्दगी से दूर नहीं भागता तुम मरना क्यों चाहते थे ये जो मैं लगा रहा हूँ वो जड़ी बूटियों का लेप है और जो मैंने तुम्हें पिलाया वो जड़ी बूटियों का रस था आप वैद्य हैं? नहीं मुझे यहां की जड़ी बूटियों की पहचान है पिछले तीस साल से इस जंगल में रह रहा हूँ जड़ी बूटियों के प्रयोग से मैं जान गया हूँ कि किस बीमारी में किस बूटी या जड़ का प्रयोग होता है आपने बीमारों को ठीक किया है? हाँ लेकिन तुम्हारी इस बीमारी ने तुम्हारे शरीर को अपने वश में कर लिया है इसमें निराश होने वाली कोई बात नहीं है और मैं तुम्हें इस समय आशा देने की स्थिती में भी नहीं हूँ क्योंकि लग ऐसा रहा है जैसे कुछी दिन है तुम्हारे पास कोशिश करके देखता हूँ इश्वर की कृपा तुम पर हो गई तो तुम बज जाओगे तुम्हारा कोई थगा संबंधी भाई बहन माँ बाप मेरा कोई नहीं है पत्नी? कहा ना मेरा कोई नहीं है मेरा कोई नहीं है लगता है अपनी पत्नी से बहुत प्यार करते हो जै श्री राम, श्री राम, श्री राम, श्री राम ऐसा कई बार होता है मुसाफिर मन्जिल पर आकर हिम्मत हार जाता है उसे उस समय अपने मन की शक्ति का सहारा लेना चाहिए पीछे छोड़े हुए रास्ते को देख कर ये सोचना चाहिए कि उसने कितना लंबा रास्ता तै किया है और अब तो मन्जिल सामने है अब तो मन्जिल पर पहुचना ही पहुचना है अपनी मंजिल को हासिल करना ही करना है जो अपनी मदद करते हैं मालिक भी उनकी मदद करता है जो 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 जा से हैं माला अपनी माला अपनी माला